अभी तक आपने नोट पर महात्मा गांधी जी की तस्वीर देखी होगी, पर सोशल मीडिया पर एक मैसेज वायरल हो रहा है जिस पर भगवान राम की तस्वीर लगी है। इसके जरिए ये दावा किया जा रहा है कि राम मंदिर के अभिषेक समारोह से पहले सरकार ने नई सीरीज के नोटों से महात्मा गांधी की तस्वीर को हटाते हुए उस पर भगवान श्रीराम की तस्वीर को लगाने का फैसला लिया है। वायरल तस्वीर की सच्चाई क्या है, इस वीडियो में देखिए। 22 जनवरी 2024 को आयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होने को है। ऐसे में सोशल मीडिया पर भगवान राम को लेकर एक वीडियो वायरल हो रहा है। इस वीडियो को लेकर लोग तरह-तरह की बातें कर रहे हैं। श्रीराम और अयोध्या में बन रहे राम मंदिर की तस्वीरों के साथ 500 रुपये के नोट का फोटो लगातार वायरल हो रहा है। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि क्या 22 जनवरी को भारतीय रिजर्व बैंक भगवान श्रीराम के तस्वीरों वाला 500 रुपये के नए सीरीज का नोट जारी करेगा? क्या आरबीआई भगवान श्रीराम और अयोध्या में तैयार हो रहे राम मंदिर की तस्वीरों के साथ 500 रुपये का नोट जारी करने जा रहा है? महात्मा गांधी की जगह श्रीराम की तस्वीर। भगवान श्रीराम और अयोध्या में श्रीराम मंदिर के तस्वीरों के साथ वाला 500 रुपये के नोट को देखें तो 500 रुपये के नोट में जहां राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की तस्वीर है, वहां वायरल हो रहे 500 रुपये के नोट में भगवान श्रीराम की तस्वीर है और नोट के पीछे जहां लाल किले की फोटो है, वहां अयोध्या में तैयार हो रहे राम मंदिर की तस्वीर है। सोशल मीडिया पर भगवान श्रीराम के फोटो के साथ 500 रुपये का यह नोट काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है। यह सब फेक न्यूज़ है, लेकिन भारतीय रिजर्व बैंक की तरफ से भगवान श्रीराम के तस्वीर वाले 500 रुपये के नए सीरीज के नोट जारी किए जाने की कोई खबर सामने नहीं आई है। खबरों की माने तो भगवान श्रीराम की तस्वीरों के साथ वायरल हो रहा 500 रुपये का नोट नकली है। आरबीआई की तरफ से ऐसी कोई ना तो घोषणा की गई है और ना जानकारी दी गई है। एक तरह से देखा जाए तो यह एक फेक न्यूज़ है। आरबीआई ऐसा कोई भी 500 रुपये के नए सीरीज का नोट जारी नहीं कर रहा है।